और अब खबर Bhopal से है। महंगाई को लेकर कांग्रेस सरकार पर हमलावर है। जानकारी दे दें कि आज सभी संभाग मुख्यालयों पर कांग्रेस प्रेस वार्ता करेगी, प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी। आठ पूर्व मंत्री BJP सरकार की घेराबंदी करेंगे। मानसून सत्र दो दिन में खत्म होने पर कांग्रेस हमलावर है। वहीं आठ वो पूर्व मंत्री BJP सरकार की घेराबंदी करेंगे। बड़ी जानकारी Bhopal से सामने आ रही है। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता शब्बीर अहमद जुड़ गए हैं। शब्बीर, लगातार कांग्रेस सरकार पर हमलावर है महंगाई को लेकर।
बिल्कुल, महंगाई को लेकर विपक्ष सरकार पर हमलावर है। सदन से लेकर सड़क तक सरकार को घेरने की प्लानिंग की गई है। दो दिन पहले प्रदर्शन भी किया गया था यूथ कांग्रेस की तरफ से बढ़ती महंगाई और बेरोजगारी को लेकर, और उन सबके बीच अब तय किया गया है कि सदन जल्दी खत्म हो गई उसके मुद्दे पर, बढ़ती महंगाई को लेकर और कोविड काल में जो अव्यवस्थाएं फैली थी, मौतें हुई थी, उसको लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी।
हम्म।
आठ संभागों में प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी। पूर्व मंत्रियों को पीसीसी चीफ कमलनाथ ने जिम्मेदारी दी है। जैसे हम Bhopal की बात करें तो Bhopal में पीसी शर्मा जिम्मेदारी संभालेंगे, जबलपुर में लखन घंघोरिया संभालेंगे, इंदौर में विजय लक्ष्मी साधो संभालेंगे, उज्जैन में सज्जन सिंह वर्मा संभालेंगे।
हम्म।
ऐसे आठ संभागों को चिन्हित किया गया है जहां पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी दोपहर बारह बजे और सरकार को घेरने की कोशिश की जाएगी अलग अलग मुद्दों पर।
हम्म।
तो ये कह सकते हैं कि कांग्रेस पूरी रणनीति के हिसाब से काम कर रहा है कि लगातार सरकार को घेरा जाए, ऐसा ना हो कि सदन में आ, सरकार को घेरा फिर कुछ दिन छूट जाए, फिर आ, फिर आ, कुछ प्लानिंग की जाए। लेकिन कांग्रेस ने जो प्लानिंग की है, पिछले कुछ दिनों की बैठक की बात की जाए तो कमलनाथ ने जो प्रदेश प्रभारी हैं मुकुल वासनिक सह प्रभारी हैं, उन लोगों के साथ बैठक की है, पूर्व मंत्री, विधायकों और संगठन के जो महत्वपूर्ण पदाधिकारी उनके साथ बैठक की है और प्लानिंग तैयार की है कि सरकार को लगातार घेरा जाए महंगाई और बढ़ती बेरोजगारी को लेकर और बिजली बिजली के बढ़े हुए दाम को लेकर, क्योंकि ये तमाम वो मुद्दे हैं जो जनता से जुड़े हुए हैं। क्योंकि कांग्रेस को पता है कि आने वाला उपचुनाव जीतना है, जहां पर तीन विधानसभा उपचुनाव, एक लोकसभा है और नगरीय निकाय चुनाव भी पिछले डेढ़ साल से टल रहे हैं।
हम्म। हम्म।
अगर इन तमाम चुनाव को जीतना है तो जनता से जुड़े मुद्दे उठाना होंगे और कांग्रेस उसी आ, ये कह सकते हैं कि उसी पर आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है।
बिल्कुल बिल्कुल, और पूरी तरीके से रणनीति भी कांग्रेस बनाती हुई नजर आ रही है।